गाउं का सामन्त वादी मंगल सीह दलित महिला सरपंच को जान से मारने की धमकी दे रहा है। सरे आम धमकाने के बाद भी आरोपी पर कोई भी केस दर्ज नहीं किया गया। जब SP ने कोतवाली TIA के पास भेजा तो वह भी समझोता कराने की बात करने लगे। मंगल सीह पहले भाजपा नेताओं के करीब था, अब सरकार बदली तो खुद को कॉंग्रेस नेता के करीब बता कर रॉब जमाता है। मंगल सीह खुद को विधायक का करीबी बता कर पुलिस और जन्पत के अफसरों को अपना रुत्बा दिखाता आया है। मंगल सीह के लड़का हैं साथ, ना कोई पैसा लेना देना हो, बेफ खाया कर रहे हैं, ममी से बात करो, यह सर पंच हमाएं। जी माम जी सब जाब बोल रहा है कि जैसे हम आप पैसा देते किसी तो किसी के सामने देते गवाल कोई करते हैं, करते हैं, करते हैं, क्या देते हैं। अब हमने का रही हैं, दो जाएं जी थाड़ी, अभी क्या हो रहा है, कि मतलाब बता देते हैं, अब हम बता देते हैं, लगा देखो हमानने की धंकी भी दे रहे हैं, उनके लड़के हैं, जी गिराम पंचा सराइनी जिला छदरपूर, घर में यह लोग देखो हमारे घंकी देखें जा रहे हैं, अभी आप सुन रही होंगे, जी जी सर समझ पा रहे हो, पानी की टंकी के पास साहता चा रहे हैं, जी सराइनी गाउं में बहजा दीजिए, जिला छदरपूर, सिटी को तवाली पारता था था, जी जी आपका पूरा नाम जान सकते हैं, एहरा लार बस मार पीट की दमकी दे रहे हैं, जी बिलकुल कह रहे हैं, हम तुमारे हाथ पाह तोड़वा देंगे, आपने सुना होगा, भी रिकोर्ड भी होगए इस बात में, हलो, हलो, हाँ जी सर, अभी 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 फो नमबर पे फोन लगा है है, हाँ जी, कहां से बोल रहे हैं, सरान सरानी, सरानी गांग, सरानी से क्या हो गया, सरे क्या है, मंगल सिंग ठाक हो रहे हैं, हमें परिसान करता है, मेरी मम्मी को परिसान करता है, हम सब को परिसान करता है, पैसों के लिए पैसा दो, ना कोई लेना ना देना, चलो, ठीक हम बें जा रहे हैं, पुलिस को जा रहे है डिए देडियों